सस्ता सोना खरीदने का आज आखरी मौका सरकार 5,369 रुपर प्रतिक ग्राम की दर से बेच रही है गोल्ड चुलाई की तरह अगस्त में भी सोने और चांदी की कीमतों में उतार चुड़ाव का दौर आज भी जारी लगतार तीम दिन से गिर रहे हैं चांदी के भाव बहीं बात करें सोने की तो सोने में भी काफी बड़े बदलाव देखे जा रहे हैं ऐसे में गर आप सोने और चांदी खरीदने का प्लान बनाते हैं या आप सोने और चांदी में अपना पैसा निवेश करना चाहते हैं तो आपके पास अभी भी है शानदार मौका त्योरो के सीजन से पहले अगर आपको सोने और चांदी के गहने बनवाने हैं तो आपके पास इसके ताजा भाव की जानकारी जरूर होनी चाहिए इसलिए हम आपको बताने जा रहे हैं आज सोने और चांदी का ताजा भाव कितना चल रहा है और आज एक तोला सोने का क्या भाव है इसी के साथ जानेंगे आज एक कलो चांदी किस भाव पर बिक रही है दोस्तो सोने और चांदी में कितनी भारी गिरावट आई है और आगे कैसे रहेगी सोने और चांदी की चाल चलिए दोस्तो तमाम सोने चांदी से जड़ी बाते जानने की कोशिस करते हैं आज की इसी वीडियो में तो सबसे पहले आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल सरकारी फायदे पार आज की इस वीडियो में सबसे पहले जानेंगे आज के चांदी के भाव इसके बाद हम सभी कैरेट के साब से सोने का भाव जानेंगे और आपको बताईए सोने और चाνदी में कितनी जादा गिरा बटाई है और अभी आगे कितना सस्ता हो सकता है सोना और चांदी दोस्तो हम आपको अपने इस चैनल पर रोजाना सोने चांदी से जुड़ी स sóब जानकारी देते हैं तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिये ग्या है उसको दबा दें जिससे कि आने वाली नई और महतापूर जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके आइए अब बात करते हैं चांदी की चांदी का क्या भाऊ है चले हम देखे लेते हैं दोस्तों चांदी के दामों में आज भारी गिरावत देखी गई है और आज फिर से चांदी के दाम सस्ता हुआ है आज एक ग्राम चांदी का भाव मात्र 82 रुपे है, दस ग्राम चांदी का भाव 825 रुपे है, सो ग्राम चांदी 8255 रुपे की है, और आज एक किलो चांदी का भाव 82,550 रुपे है, फिलहाल चांदी के दाम अगर गल से देखे जाएं, तो आज 70 रुपे प्रती किलो ग्रा यानि चान्दी का भाव लगातार गिर रहा है आपके पास चान्दी खरीदनी का ये बेहतरीन मुका है आपको बता दे जब से संसत भवन में नया बजट पेश हुआ है और सोने और चान्दी के दामों पर कस्टम डूटी 15% से गटा कर 6% कर दी गई है तब इसे चान्दी का भ और जादा महगा हो जाए आप इसकी अभी खरीदारी कर सकते हैं आईए दोस्तों तो बात कर ले सोने की सोने का क्या भाव है चलिए हम देख लेते हैं लेकिन इससे पहले हम सोने की बात करें आप से जानना चाहते हैं कि आप हमारी वीडियो के शेयर से देख रहे हैं और आ आप हमें कमेंट करके जरूरू बताएं चलिए तो सबसे पहले जानेंगे आए दोस्तो अब हम 14 के बाद बात करते हैं 18 के रिट सोनी की तो आज एक ग्राम 18 के रिट सोना 5702 पहीं दस ग्राम यानि एक तोला 18 के रिट सोना 57,020 रुपे का है तो फिलहाल दोस्तो सोनी के दाम अब थोड़े महगे होते जा रहे हैं आपको बता दें आज सोनी के दामों में तेजी आई है आज 18 करेट सोना 550 रुपे पिरती तोला महगा हो गया वहीं कल भी सोनी के दामों में 330 रुपे की तेजी आई थी आई दोस्तो अब हम बात करते हैं 20 करेट और 22 करेट सोनी की लेकिन इससे पहले दोस्तो एक जरुजानकारी आपको बता दें इस समय सरकार बन नेशन बन रेट के उपर गंबीरता से सोच रही है यानि सरकार चाहती है कि एक देश में सोने और चांदी का एक ही रेट होना चाहिए यानि पूरे भारत देश में सोने और चांदी का भाव एक ही होना चाहिए इस समय हर राजी का अलग अलग सोने और चांदी का भाव होता है यानि के एक राज में हर शहर का सोने और चांदी का रेट अलग होता है राज सरकारें अपने हसाब से सोने और चांदी पर अलग से टेक्स लगाती है इसको अटाने के लिए केंदे सरकार सोच रहे है कि एक देश में एक सोने और चांदी का रेट होना चाहिए यानि के आप पूरे देश में सोना और चान्दी कहीं से खरीदे सोना आपको एक ही वाव पर मिलना चाहिए इसके बारे में आप क्या सोचते हैं क्या ये नियम आम आदमी के लिए सही रहेगा ये नहीं आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं आईए तो अब बात कर लेते हैं 20 करेट और 22 करेट सोनी की तो 20 करेट सोने का 1 गराम का रेट 6265 बहीं 10 गराम का रेट 62,650 रुपे है चलिए दोस्तों अब हम बात करेंगे 22 करेट सोनी की तो आज 1 गराम 22 करेट सोना 6,870 रुपे 8 ग्राम 22 कैरेट सोना 54,960 रुपए 22 ग्राम यानि एक तोला 22 कैरेट सोना 68,700 रुपए का है भही अगर 100 ग्राम की बात करने तो 6,87,000 रुपए का 100 ग्राम सोना है फिलहाल 22 कैरेट सोने का भाव अगर कल से देखा जाए तो आज 650 रुपए पिरती तोला महंगा हो गया भहीं कल भी 22 कैरेट सोने में 400 रुपए पिरती तोले की तेजी आई थी यानि सोनी और चांदी का दाम अब लगातार महंगा हो रहा है और अब ये महंगा होते हुए 70,000 को भी पार कर सकता है आपको बता दे 23 जुलाई 2024 से बजट से पहले सोने का ये भाव 22,000 पर चांदा हा था जो की फिलहाल अभी 68,000 पर ही है ऐसे में अगर आप चाते हैं तो इसकी सच्टे दाम पर अभी खरीदारी कर सकते हैं क्योंकि आगे चलकर ये दाम अभी और जादा मेंगा होने वाला है ऐसा जानकारो का मानना है आपको बता दे मंदपूर में तनाव चल रहा है चीन में सोने की मांग में तेजी आ रही है भही अमेरिका में फेडरल बैंक बियार्जदरों में कटोती कर रहा है जिसके कारण कीमतें तेज होती जा रही है और अगर लंबे समय के लिए सोचा जाए तो सोने के दाम अभी भी और जादा मेंगे होंगे इस साल 2024 के आखरी तीन महीनों की अगर बात की जाए तो सोने नए रिकॉर्ड उचाई पर फिर से पहुंच सकता है जानकारों ने कहा है कि साल के अन तक सोने कदाम 75,000 से लेकर के 80,000 तक पहुंच जाएगा फिलहाल के लिए आप 68,000 पर चल रहे सोने की खरीदारी आसानी से कर सकते हैं इसी के साथ दोस्तो सोने और चांदी के जानकारों ने सरकार को सला दी है कि सोने और चांदी का भाव सोने और चांदी के गहनों की बिक्री EMI पर होनी चाहिए यानि आम जनता को सोने और चांदी के गहने आसान किष्टों पर खरीदने का मौका मिलना चाहिए जिससे जो देश की गरीब जनता है और जो आम आदमी है वो सोना और चांदी किर्ष्टो पर खरीद के घर ला सके हर महीने आसारी से किर्ष्ट जमा करता रहे इसके बारे में दोस्तो आप क्या सोचते हैं क्या ये नियम सही रहेगा सरकार को आम आदमी के लिए सोने और चांदी की विक्री की अनुमती देनी चाहिए या नहीं आप हमें कमेट करके जरू बताएं चलिए तो अब इसी जनकारी के साथ हम बात करते हैं 24 करेड यानि शिद्ध सोनी की तो आज 1 ग्राम 24 करेड सोना 7,049 रुपए 10 ग्राम 24 करेड सोना 70,390 रुपए है दोस्तो ये थे आज के हमारे सोने और चांदी के ताज़ा भाव आपको बता दे ये दाम बिना GST और मेकिंग चार्ज के हैं सोना और चांदी के गहने खरीते समय इन दामों पर 3% GST और मेकिंग चार्ज आपको अलग से देना होता है